देखें दोस्तों भी साग तोड़ रही है मेरी दर्म बतनी जी इतना सारा तोड़े हुए हैं और इतना में हो जाएगा दोस्तों आज हम कोड़ा का साग का बनाएंगे पकोड़ा तो पकोड़ा बनाने के लिए तो इसमें देखें पहले प्याज ले लिए हैं और हरा मिर्च और अब साग डालेंगे मसाला पीस्की रखें हैं लसून और अद्रक है गोल की इतना मस्त लग रहा दोस्तों फान लेक्दम अच्छे तरीके से मिक्स कर दिये और अब इसको बनाने के लिए जा रही दोस्तों देखिए पग्या उप्रा लाल हो गया देखिए पग्या और स्वास्त होंगे मस्त होंगे और अपने अपने जिन्दिगी में सब खुस होंगे दोस्तों अभी सुबह के आट बज चुके दोस्तों हमारी वर से आप सब को धेर सारा प्यार बरा नमस्कार दोस्तों भी गए थे बारी और बारी से भी दोस्तों काम करके आये हुए है और जार दोस्तों खाना खाने के लिए तो पिरती जी क्या क्या खाना बनाई है क्या बनाई है क्या बनाई खाना भी और आलू का भुजिया बना हुए दोस्तों और दोस्तों चले खाने के लिए निये खाना निकालने गई है अब दोस्टों आपूब को दिखा दे के मौसम भी कैसा है दूसतों धूप उचनका है दूसतों दूसतों मौसम और सुरज भगवान देखें पर आप मस्त मौसम दूस्टों दूसतों खाना लगा दिये और तुम कहने खाएono करेंद कॉल अभी तुम भी खाने जा रही है ज़ुसतों दिखाते चोखा शूप division नोलो का चोखा निप लंगोने। वह खान दोस्तो आलू का चोखा बनाई है थोड़ा भूंज के खाने के लिए देखते दोस्तो कैसा है चोखा कैसा बना हुआ है अब खाना खा लेते हैं दोस्तो कहाना खा लिए और आप दोस्तों चलते हैं थोड़ा काम बचा हुए और बारी से भी दोस्तों काम करके आये हैं और अभी एक 11 बच चुका दोस्तों और अभी खाना क्या बनाएगे प्रतिजी आप लोग को देखाएंगे दोस्तों हम जा रहे हैं साख तोड़ने के लिए में उस्तों छीजिए हम द्यारे मौनी लेते हैं मौनी निकालने के लिए में अखे। हासा रहuli है मोनी ले लिया है तोत्री थे मौनी तोड़े लाएगे म।को देखें हैं। कोर्रा का साउन आए छोटा छोटा साउन तोड़ रही है कि यह छोटा छोटा चोटा है बढ़ा बिंद Promise भी पत्त है दोस्तों कि अधिक है जोटा ळूबनãy इतना बड़ा-बड़ा पता तोड़े दोस्तों हारी कुह्रा का पत्ता है इसको नोग साग बोलते हैं और इसका आज स्पेसल रेशीपी बनने वाला है दोस्तों जो कि आप लोग को दिखाएंगे पर जैदा नहीं तोड़ेंगा दोस्तों थोड़ासा ही तोड़ेंगे अब जो नुजगा नुजगा पत्ता है दोस्तों देखे इसाब करते हैं सब नुजगा नुजगा पत्ता है तोड़ देए अधर आधर चावल चड़ा दिया है चावल बंड है दोस्तों तब तक इदर साघ तोड़ने के विरये अहीं तोड़े ले रह smartphones यह में इंडी दोष्तों को इतना सारा तोड़े हुए है और इतना में हो जाएगा नुजगा कि दोस्तों इतना में ही हो जाएगा नोद दिकला हैara स Klein अब चले चलो ध्र लेकिंगें फीरी के लिए दोस्तों सब थाये कैने दोस्तों पहले एक ना ना अच्छा से दोना पड़ता है दोस्तों डेगे कैसे दोह रही है और इसका दोस्तों साग भुजिया भाजी बहुत ही टेश्ट लगता है खाने दोस्तों कुहड़ा साग दोस्तों जो की एगला वीडियों लोग बनाए भी थे तो इसका आज अस्पेसल हम लोग जो बनाएंगे तो आप लोग देखें और कैसे कैसे बनाएगी मेरी धर्म पतने जी अप लोग को दिखाएगी पहले साग तोड़के लाया है और साग तोड़ने के बाद देखें भी पानी से दोह रही है और देखें दो तीन बार धोना पड़ता है दोस्तों पाने से अब इसको कटिंग करेंगे देंगे कैसे काटेंगे एक एक करके सब उठा लेना बढ़ियां से हाथ में देखे पकड़ लेना है अब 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 देखे इस तरह से करके पुरा पतला पतला काटेंगे इसी तरह से पुरा काटना है तो देखे इस तरह से काटेंगे और पुरा पतला पतला देखे कैसे कटिंग हो जा रहा है है दीड़े कर दोस्तों आज हम पुरा का साग का बनाएं डर तो पकोड बनाने के लिए पुरा पतला पतला की कटिंग करना पड़त है और पतला पतला ही करें देख सकते हैं आप लो आ है इसे तरह से सब कटिंग करेंगे और वहहत ही टेमिट लगता एक खानोे में पहणा का साग का पकोड़ा और अगर आप लोग भी खाया होगा तो कॉमेंट करके बताईएगा देखिए इस तरह से दोस्तों साग काटना हो चुका है और देखिए प्याज काट रही है इसमें प्याज डालेगी और इधर मिर्च दोस्तों जो कि मिर्च भी काटाईगी काटी नहीं है और अब बनाने के लिए जा रही है और अब इसको जा रहे हैं सब चीज मिला के तो इसमें देखिए पहले प्याज ले लिए हैं और हरा मिर्च और अब साग डालेंगे कोड़ा का कि अधर काट की रखे थे तो इसमें मिलाएंगे बेशान इतना सब्सक्राइशन मिलाना है और इधर ही आटा रहा थोड़ा से आटा मिलाज देए इसमें और हल्दी फिर हल्दी पावडर देंगे स्वाद अनुसार नमक अधर मसाला पीस की रखें है लसून और अधर रखें गौल की इसमें सारा चीज मिला दिये हैं मसाला अब इसको मिक्स करेंगे बढ़ियां से इस तरह से इसको मिक्स करना है देखें दोस्तों कैसे सान रही है और इसमें क्या-क्या मिक्स किये दोस्तों आप लोग को दिखाई और थोड़ा सा पानी पानी देखें थोड़ा सानेगी दोस्तों अच्छा से मिलाएगी आप देखें दोस्तों थोड़ा सा पानी दे दिया और आप देखें सान रही है देखें कि टना मस्त लग रहा है दोस्तों देखने में भी देखें दोस्तों सारा मिक्स कर दिये हैं और कितना मस्त लगा दोस्तों फानलिक अ अच्छे तरीके से मिक्स कर दिये और अब इसको बाणने के लिए जाए रहे दोस्तों कैसे बनेगा अभी आप लोगको दिखाएंगे और धिख्ये dancers कि अतना मस्त लग रहा दोस्तों इसका हस्टसल आज पकोडा बनने वाला है जो की बहुत ट्रेस्ट लगता है खाने दोस्तों पकोडा और साख का पकोडा दोस्तों खाने का मजा ही कुछ और है से। चावल और सब्जी बन के रेडियो हो चुका है और दोस्तो अब पकोड़ा बनाने के लिए जा रही है और देखे कराई भी चड़ा दिये दोस्तो और इधर अब तेल डाले के दोस्तो कराई गरम हो चुका है और देखे दोस्तो तेल भी डाल दिया देखे दोस्तो फाइनली तेल गरम हो चुका है देखे दोस्तो तेल गरम हो चुका है छानने के लिए जा रही है देखिए डाल रही है कराई में देखे दोस्तो अच पकोडा बन रहा है बहुत दिनों के बाद बहुत दूनों से सोच रहे तर पकोड़ा बनाएंगे और आज अस्पेसल पकोड़ा बन रहा है दोस्तो चोटा-चोटा करके डाल रही है दोस्तो खाने में तो लाजबाप लेगे दोगी कि अधर दूस्तो इतना सारा डाली है और अभी देखें इतना सारा बच्चा वह बनाने के लिए दोस्तों पग गया है अधर देखें दोस्तो कि अतना मस्त बन रहा है अभी पका हुआ नहीं है सारा पकी रहा है देखें पुरा लाल हो जाएगा न दोस्तों तो खाने में और टेस्ट लगएगा क्योंकि यह साग का पकोड़ा है न इसलिए दोस्तों देखें पक गया है फुरा लाल हो गया देखें पक्के और अब निकालेंगे पका यूभ गया वार लेंगे केतना असत पका हुए हॉए थी हसा देखें द्दोस्तों क्यातना मस्त बना हुए है और इपकोड़ा दौस्तों बहुत दिला जभाप लगता है खाने प कि फनले बन के घुप बड़ा सा भी पकाऊ हो दोस्तों फर्स्ट बार भी निकाली हुए है इतना सारा भी बनाना है दोस्तों दोस्तों इतना सारा भी बना हुए है एक बार भी निकाली हुए है और फिर से भी कराई में डाल रही दोस्तों दुबारा और ऐसे ही सारा दोस्तों बनाएंगे देखे इतना सारा बचा हुआ है दोस्तों बहुत ही अच्छा लगता है खाने में दोस्तों कोड़ा साग का पकोड़ा और बहुत दिनों बात बना रहें दोस्तों दोस्तों देखे दोस्तों लास्ट बचा हुआ है थोड़ा सा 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 बचा हुआ है और खाना भी बन चुका है दोस्तों तो खाना खाने चलेंगे साथ में खाना और पकोड़ा एक साथ खाएंगे देखे दोस्तों पुरा खाली हो गया बरतन पुरा खाली हो गया दोस्तों आँच नहीं लाहर रहा है जी लाहर है आँच लाहर है तो पकेगा अच्छा से आँच लगाओ आँच थोड़ा सा भी नहीं जल देखो थोड़ा सा भी आंच नहीं है जो कितना मस्त लहर ने लगा जितना अच्छा लहर हेगा ना उतना अच्छा बढ़िया से पकेगा देखे दोस्तों लास्ट है दोस्तों फाइनली बनके रेडी हो चुका है और आज कोड़ा साग का पकोड़ा बनाएता दोस्तों जो कि बहुत ही टेस्ट लगता है खाने में दोस्तों और कैसे कैसे बनाए दोस्तों आप लोग को दिखाए और दोस्तों दिखाते हैं दोस्तों कि क्यातना सारा आम लोग आज कोड़ा साग का पकोड़ा बनाए हैं दोस कुण्धा साग का स्पैसिल पकोड़ा आज बनाए थे दोस्तों भी आप लोग को दिखाए कि इतना सारा कुण्धा साग का पकोड़ा बनाए थे और दोस्तों खाके देखते हैं कैसा बना हुए है देखे दोस्तों हीरा पकोड हुआ कि बहुत अच्छा बनाया जि तक बनाया बहुत मस्त बना हुआ है दोस्तों आद दोस्तों अब चले खाना खाने के लिए सात में खाना भी खाएंगे और आज के वीडियो बस अहीं तक रखते दोस्तों और इस चैनल पे जो नहीं होंगे तो पिलिद चैनल को सब्सक्राइब कर लिजेगा और ज्यादा से ज्यादा सेर कीजेगा फिर मिलेंगा आप लोग के साथ नेक्स वीडियो में तब तक के लिए बाइ बाइ जे हिन जे ज्याद